आविश्कारों की कुतियों में यदी मानों का प्यार नहीं है शुर्जन हीर विज्ञान व्यर्थ है प्राने का उपकार नहीं है बौतिक ताकि उठ्थानों में जीवन का उठ्थान न भुले निर्मानों की पावन युग में हम चरित्र निर्मान न भुले स्वाथ साधना की आंधे में वो सुधा का कल्यान न भुले कभी गहते हैं कि आज का मनुष्य विज्ञान में प्रगती करता हुआ दिखाए देता है वह नहीं नहीं अविश्कारों की उचाईयों को छुता हुआ दिखाए देता है और यह आज की समय की मांग भी है लेगि इन अविश्कारों से मानों का हीत होना आगे आवश्कार है यदि इन अविश्कारों से मनुष्य और प्रानियों का कोई हीत नहीं है तो मनुष्य की ऐसी कृतियों से ऐसी खोजे से मनुष्य प्रानी धर्ती की हनी होती है तो इसे इर्मान का कोई उपयुक नहीं है कोई फाइदा नहीं सब कुछ व्यर्ण है अगर उसमें मनुष्य की प्रतिक प्रेर की भावना न हो प्राहिम की प्रतिक खुत्यज्यता नह हो तो सब देखा है विज्ञान द्वारा निर्मिद अविश्कार तो मनुष्य जाती के भौतिक विकास की नियू होती है हमारे मानविय मुल्य हमारे संस्कार इन सारी बातों को याद रखतरी हम विज्ञान के नएने प्रयोग करना चाहिए सात्मी चारित्रिक गुनों का समर्ख्षन समधन करना भी अत्याव सके स्वार्थ में अन्हे ओकर बहुतिक तड़त भड़त की वर्ति प्रभाव में आकर हमें अमनी जीवन का उठ्थान करना नहीं गुलना चाहिए अंतने फिर से कभी यही कहाना चाहते हैं कि संस्तुति का संबान हो जगत का कल्यान हो वसुधा का कल्यान हो चरित्र निर्मान हो आज हमने इस कभीता की माध्यां से यही सिखा है बहुतिक ताजी उठ्थान में मनुष्य को अपना विवेक नहीं खोना चाहिए बहुतिक ताजी मुल्या मानों स्वार्प, सित्ता, निराशा से गिराववा होता है और अपनी अलोकिक बुद्धी का ठीक से उपयोग नहीं कर पाता तो रिशम और प्रतिभा की सदुर्वग से ही जीवान का उठ्थान हो सकता है आविश्कारों की कूतियों में यदी मानों का प्यार नहीं है, सुल्जन ही विज्ञान व्यर्प है, प्राने का उपकार नहीं है, बहुतिक ताटी उठ्थानों में जीवन का उठ्थान न भुले, निर्मानों की पावन युग में हम चरित्र निर्मान न भुले, स्वाथ साधना की आंधे में वो सुदा का कल्यान न भूले कभी करते हैं कि आज का मनुष्य विज्ञान में प्रग्यती करता हुआ दिखाए देता है वह नहीं नहीं अविश्कारों की उचाईयों को छुता हुआ दिखाए देता है और यह आज की समय की मांग भी है लेकि इन से मनुष्य और प्राणियों का कोई हीत नहीं है तो मनुष्य की ऐसी कृतियों से ऐसी खोजे से मनुष्य प्राणी धर्टी की हनी होती है तो इसे इर्मात का कोई उपयूप नहीं है कोई फाइदा नहीं है सब कुछ व्यर्थ है अगर उसमें मनुष्य की प्रतिक्रत्य भ विज्ञान द्वारा निर्मिन्द अविश्कार तो मनुष्य जाती के भोतिक विकास की नियों होती है। हमारे मान्विय मुल्य हमारे संस्कार इन सारी बातों को याद रखतरी हम विज्ञान के नएने प्रयोग करना चाहिए। सात्मी चारित्रिक गुनों का सरुक्षन समध स्वारत में अन्यों कर बहुतिक तड़क भड़क की वर्ति प्रभाव में आकर हमें अपनी जीवन का उठ्थान करना नहीं बुलना चाहिए। अंतने फिर से कभी यही कहना चाहते हैं कि संस्कृति का संबान हो, जगत का कल्यान हो, वसुधा का कल्यान हो, चरित्र निर्मा हो, आज हमने इस कर्वता की माध्यां से यही सिखा है, बहुतिक तड़की उठ्थान में मनुष्य को अपना विवेक नहीं होना चाहिए, बहुतिक तड़क में उल्या मानो, स्वार्प, स्वित्ता, निराशा से गिराववा होता हैं, और अपनी अलोकिक गुद्धी का ठी इसे विल नहीं कर बाता, तो इसम और प्रतिभागी सदुद्धुक से ही जीवां का उठ्थान हो सकता हैं